Aryan Khan की बेल के लिए मांगे गए थे 25 करोड़। नमस्कार, मैं गुरलीन और आप देख रहे हैं न्यूज़ 28। Aryan Khan के ड्रग्स केस में कई चौंकाने वाली जानकारी सामने आ रही है। प्रभाकर ने बातचीत में बताया कि गोसावी ने Aryan Khan को छोड़ने के लिए 25 करोड़ रुपए की मांग की है। बल्कि आपको बता दें कि प्रभाकर NCB के एक गवाह भी हैं। प्रभाकर सैल क्रूज रेड के बाद हुए ड्रामे के समय मौजूद थे। उन्होंने किरण गोसावी और सैम नाम के एक शख्स को NCB के दफ्तर के पास मिलते देखा था। सैल ने दावा किया है कि गोसावी और सैम लोअर परेल गए थे, जहां एक ब्लू कलर की गाड़ी आई थी। प्रभाकर सैल का दावा है कि उन्होंने शाहरुख खान की मैनेजर पूजा डडलानी को उस ब्लू गाड़ी में बैठे देखा था। प्रभाकर के मुताबिक गोसावी और सैम ने अपनी बातचीत में 25 करोड़ की मांग की थी, लेकिन 18 करोड़ में मामला सेटल करने को राजी हो गए थे। गोसावी ने कथित रूप से कहा था कि 18 करोड़ में से 8 करोड़ समीर वानखेड़े को जाएंगे और बचे जितने भी पैसे दूसरों में बटेंगे। प्रभाकर के इन इल्जामों के बाद कई बड़े सवाल खड़े हो चुके हैं। पहला सवाल, NCB का कहना है कि गोसावी एक स्वतंत्र पंच है, तो स्वतंत्र पंच की रेड और गिरफ्तारी में जाने को कैसे मिला? दूसरा सवाल, गोसावी के फोन से Aryan Khan की किससे बातचीत हुई थी और क्या बातचीत हुई थी? तीसरा सवाल, सैम कौन है? क्या सही में शाहरुख खान की मैनेजर पूजा डडलानी गोसावी और सैम के साथ लोअर परेल में मिली थी और यह मीटिंग किस बारे में थी? गोसावी का बॉडीगार्ड जिन 50 लाख रुपए की बात कर रहा है, क्या वह सही में दिए गए हैं? अगर हाँ, तो ये पैसे किसने दिए? आपको क्या लगता है, क्या इन सवालों के बीच Aryan Khan को मिलेगी जेल या फिर बेल? कमेंट करके अपने विचार बताएं। तब तक के लिए नमस्कार।